60 second में जानेंगे Windows 10 में notepad कैसे open करते हैं तो देखिए उसके इने desktop पर किसी भी blank area पर जा करके आप right click कर दीजे उसके बाद नीचे new पर जाईए तो right side में आपको कई सारे option मिलेंगे और यहाँ पर देखिए यह text document का option basically यही notepad है जब इस पर आप click करेंगे तो देखिए एक नई file यहाँ पर आ जाएगी और जब इस पर click करके हम इसको open करेंगे तो देखिए यहाँ पर यह notepad आ गया ठीक है यह देखिए notepad